So hello everyone welcome back to my YouTube channel my name is Sachin Chandela and you are watching Brutal Rider channel जैसे कि आप देख सकते हो ब्रूटल अपने साथ हमेशा रहती है, हर वीडियो में दिखती है आपको। सो हैव अ लुक मतलब क्या सेक्सी दिख रही है यार। ऊपर से ये जंगल में पूरी आग लग गई है। सो, पूरा ही जल गया आगे तक वो। एंड फ़िलहाल जो मेन टॉपिक है वो है आज की वीडियो का सी एट का ये टायर। इस टायर का पूरा नाम है CEAT zoom red X one. काफ़ी वीडियोस मैंने देखी हैं इसकी यूट्यूब पे एंड बहुत लोगों में चर्चे हैं इस टायर के। एंड फाइनली मैंने भी ये डलवा लिया है। मैं इसको यूज़ करके देखना चाहता था कि ये कैसा टायर है। मतलब मैंने अपोलो से डाउन शिफ्ट इसलिए किया बिकॉज़ मुझे चेक करना था यार इस टायर की भी ग्रिप, ताकि मैं सभी को बता पाऊँ। बिकॉज़ जो अपोलो बजट फ्रेंडली इतना नहीं है जितना ये है। ये फोर्टी टू हंड्रेड का आ जाता है एंड अपोलो सिक्स थाउजेंड का आ जाता है। सो मैं दोनों यूज़ करके देखना चाहता था कि ये टायर इतना मतलब अपोलो जितना कॉस्टली नहीं है, लेकिन थोड़ा सस्ता है, लेकिन फिर भी लोग मतलब इसको ले सकते हैं, कैसी ग्रिप प्रोवाइड करता है, क्या करता है। सो मैंने इसलिए ये परचेज़ करा ताकि मैं आप सभी को बता पाऊँ कि ये टायर कैसा है। सो फर्स्टली बात करते हैं प्राइस की। सो प्राइस अपोलो से कम है, अपोलो आता है सिक्स थाउजेंड का, ये आता है फोर्टी टू हंड्रेड का। सो मेनली ये मतलब थोड़ा सा ये सस्ता है। एंड जो अब सेकंड बात है वो करते हैं बात इसकी लुक की। सो, अपोलो की भी लुक अपनी प्रीमियम लुक देता है अपोलो भी, एंड इसकी भी अपनी प्रीमियम लुक है, लेकिन फ़र्क बस इतना है अपोलो की जो लुक है वो थोड़ी पतली है। आई मीन मैं आपको दिखाता हूँ फ्रंट टायर, फ्रंट टायर मेरा अपोलो ही लगा हुआ है। सो ये है Apollo alpha H one and पीछे भी अपोलो ही था, सो मैंने अभी स्विच कर दिया है। सो ये है अपोलो। सो इसका थोड़ा सा मतलब ये पैटर्न है, ये भी सेक्सी है। एंड अभी देख लो सी एट का। सो सी एट का पैटर्न ये है। सो कमेंट करके बताओ कि इसका पैटर्न ज़्यादा सेक्सी लग रहा है, मुझे तो इसका लग रहा है, सी एट का ज़्यादा सेक्सी लग रहा है। ये नहीं है कि मैंने बाइक परचेज मतलब आई मीन टायर परचेज़ कर ली है इसलिए मुझे मैं तारीफ़ कर रहा हूँ, लेकिन नहीं, मुझे पैटर्न इसका पसंद है। अगर अपोलो ऐसे में आएगा तो तो भाई तबाही मचा देगा अपोलो। सो जो ये इसका पैटर्न है, डिज़ाइन है, जो भी है ये ये बहुत सेक्सी है, अपोलो से ज़्यादा अच्छा लग रहा है मेरे को, एक पॉइंट मिल गया इसको। एंड uh, दूसरी बात जो है, अपोलो जो है वो थोड़ा पतला दिखता है यार। 150 होने के बावजूद अगर आप एन एस टू हंड्रेड में डलवाओगे या ड्यूक 200 में डलवाओगे तो वो पतला दिखता है। एंड ये वाला टायर जो है आप इसको देख ही सकते हो कितना ब्रॉड लग रहा है, मतलब ख़तरनाक ही बल्कि टायर लगता है। आई मीन से थोड़ा बाइक को हैवी लुक दे देता है एंड हैवी दिखती है बाइक इसकी वजह से। एंड अपोलो थोड़ा पतला दिखता है, ये है एक डिफरेंस इन दोनों टायर्स में कि वो थोड़ा पतला दिखता है, ये अगर हो तो ये बहुत वाइड लुक प्रोवाइड करता है। से लुक लुक वाइज ये काफ़ी वाइड है अपोलो से। So guys it's time to डिफरेंस अपोलो वर्सेस सीएट जो कि अब करेंगे हम डिफरेंस करेंगे ग्रिप में। सो, ग्रिप जो है मैं सीधा बोलता हूँ ग्रिप में अपोलो ज़्यादा है। इससे तो ज़्यादा है अपोलो। ये इसकी भी अच्छी ग्रिप है लेकिन अपोलो की ज़्यादा है। ये तो मतलब वन साइडेड था। अपोलो सॉफ्ट कंपाउंड है ये थोड़ा मिक्सचर है। सो सॉफ्ट कंपाउंड की ग्रिप ज़्यादा ही बेटर होगी वो तो आप सभी को पता ही है। बट इसकी मुझे एक और बात अच्छी लगी अपोलो से ज़्यादा बढ़िया लीन एंगल। अपोलो लीन देता है लेकिन लीन एंगल वो आपके ऊपर होता है। इसमें आपको इतना मतलब खुद के एफर्ट नहीं देने पड़ेंगे। लीन वो खुद ब खुद हो जाता है। ये इतना वाइड है कि आपकी बाइक खुद ब खुद लीन हो जाती है इसकी वजह से। सो लीन एंगल आप चेक कर सकते हो। अभी तक तो इतना ही हुआ है। एंड सबसे अच्छी बात कि ये लीन एंगल इसका हम मतलब फुल यहाँ एज तक ले जा सकते हैं। अपोलो का जो था वो स्केल बने होते थे तो थ्री स्केल होते थे तो मेरा अपोलो लास्ट गया है टू एंड हाफ़ पे। मतलब लास्ट का जो वन स्केल था वो कभी टच नहीं हुआ। मैं जितनी मर्ज़ी लीन कर लूँ टायर प्रेशर कम कर लूँ, कुछ भी कर लूँ, अपोलो पूरा लीन नहीं होता था, वो वेस्ट हो जाता था, इतना सा जो टायर है वो वेस्ट हो जाता था। ये वाला जो टायर है वो पूरा यूज़ होगा। आई मीन से ये देखो, ये लास्ट इसकी ग्रिप ये है, ये ये पूरा यूज़ हो जाएगा टायर। सो, Apollo का ये था थोड़ा डिसएडवांटेज कि वो साइड का जो था वो बचा रह जाता था। वो अब मैं I am from Himachal Pradesh Kangra. So यहाँ पे काफ़ी टर्न्स आते हैं I mean से ट्विस्ट एंड टर्न्स वाले रोड्स हैं यहाँ पे। तो फिर भी ये जो मेरा अपोलो था वो पूरा ख़त्म नहीं होता। मैं आपको बता देता हूँ साथ साथ मैं आपको बताता चलता हूँ। अपोलो ये देखो, ये अपोलो के स्केल्स तीन स्केल हैं। सो तीन स्केल में से ये आप इतना वाला जो टायर है आपका, ये ये वाला टायर जो ये वाला बच जाता है एरिया वो वेस्ट हो जाता है। यूज़ सिर्फ ये होगा, ये वाला यूज़ हो जाएगा, ये वाला वेस्ट बच जाएगा। सो ये चीज़ मेरे को अपोलो की पसंद नहीं आई। एंड सीएट की ये चीज़ मुझे पसंद आई कि आप पूरा टायर यूज़ कर सकते हो इसको, कहीं से भी वेस्ट नहीं होगा आपका टायर। सो, ये इसका एक पॉइंट और जुड़ जाता है एंड अपोलो का एक पॉइंट गिर जाता है वहाँ पे। सो, एक एक पॉइंट आ गया दोनों का, सीएट के पास टू पॉइंट्स हैं एंड अपोलो के पास एक पॉइंट है। सो, अब बात करते हैं लाइफ, टायर की लाइफ कितनी होगी कितनी नहीं होगी। सो, सिंपल सी बात है, सॉफ्ट कंपाउंड टायर जो है वो जल्दी ख़त्म हो जाएगा एंड जो थोड़ा मिक्सचर है हार्ड कंपाउंड का and soft hard and soft ये मिक्सचर है, सो ये थोड़ा ज़्यादा चलेगा। ये तो डैम शोरूम है, ये ज़्यादा चलेगा। और अपोलो की बात कर लेते हैं, वो मेरे हाथ ब्लैक हो गए पूरे इससे टच कर करके। सो अपोलो जो है मैंने डलवाया था, वो चला हुआ एट थाउजेंड किलोमीटर चला है सिर्फ। एट थाउजेंड के अंदर अपोलो ख़त्म, टोटली ख़त्म। आप आगे वाले की बात करें, आगे वाला मैंने बाद में डलवाया था इसलिए वो अभी तक नया ही है। पीछे वाला इसलिए चला गया because मैंने बहुत पहले डलवाया था।
तो अपोलो सॉफ्ट कंपाउंड है, इसलिए वो बहुत जल्दी ख़त्म हो जाता है टायर। बहुत जल्दी तो नहीं होता मतलब एट थाउज़ेंड या ट्वेल्व थाउज़ेंड लास्ट है, ट्वेल्व थाउज़ेंड लास्ट। वो भी जब लास्ट में होगा तो भी मतलब एक एक चीज़ मेरे को अपोलो की अच्छी लगी। जब मैं टायर डलवाने जा रहा था सी एट का, सो अपोलो था मेरे पास और अपोलो टोटल ख़त्म था मतलब तारें निकल गई थी। आपने पहले वाली वीडियो जो है, इसके पीछे वाली वीडियो देख लेना, उसकी तारें निकल गई थी और मैं लीन कर रहा था तो भी वो इतनी अच्छी ग्रिप प्रोवाइड कर रहा था कि मतलब लाजवाब ग्रिप। मैं तारीफ़ ही तारीफ़ कर सकता हूँ उसकी ग्रिप की। ग्रिप में वो भाई सिक्स थाउज़ेंड की प्राइस रेंज में बहुत अच्छा है। और भी आते हैं, मेटजेलर भी आता है, लेकिन अपोलो की जो ग्रिप है वो काफ़ी अच्छी है। सो, जो बात मैं आपके साथ झूठ नहीं बोलूँगा, जो सच्ची बात है वो सच्ची है। इसकी ग्रिप मुझे जब मैंने फ़र्स्ट टाइम डलवाया तो मेरे को इसकी ग्रिप इतनी अच्छी नहीं लगी। I mean to say grip अच्छी इसलिए नहीं लगी because मेरा जो है राइडिंग स्टाइल वो मैं टायर प्रेशर जो है वो कम रखता हूँ। I mean to say thirty one होता है या तो थर्टी टू होता है। सो टायर प्रेशर जो है थर्टी वन होता है या तो थर्टी टू होता है, इसलिए मतलब मेरे को ग्रिप इसलिए नहीं लगी because जब मैं टायर डलवाया तो उन्होंने टायर प्रेशर रख के दिया था थर्टी फाइव, तो उस वजह से मेरे को इतनी ग्रिप लग नहीं रही थी। लेकिन अब जब मैंने इसका पूरा अपने हिसाब से मतलब कर लिया है, सो अभी इसकी ग्रिप रखी हुई है मैंने, I mean से एयर प्रेशर रखा हुआ है थर्टी वन। सो भाई ये भी अपोलो जैसा ही है, मेरे को तो इसका ज़्यादा लीन एंगल लग रहा है। लीन एंगल ये ज़्यादा दे रहा है अपोलो से, जैसे कि आपको मैंने बताया ये एज तक जाता है, अपोलो एज तक नहीं जाता था। सो इसका लीन एंगल थोड़ा सा ज़्यादा है अपोलो से, वो मुझे लगा। मैं आपको जो मैं अपना फील कर रहा हूँ मैं वो बता रहा हूँ, जो मुझे लगा वो इसका लीन एंगल थोड़ा सा ज़्यादा है अपोलो से। So third part third part is कि आपको ये टायर लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। So hard compound and mixture है, लाइफ ज़्यादा है, प्राइस में भी आपके आ जा रहा है, अच्छा प्राइस रेंज है इसका। I mean forty two hundred is not bad for this tyre CEAT Zoom Red X one. So price range में भी अच्छी में आ जा रहा है, ये बहुत कॉस्टली भी नहीं है। सो परचेज़ तो कर लो, मैं तो आपको ये बोल रहा हूँ because जो मुझे अच्छा लगा, मैंने खुद एक्सपीरियंस करा तो मैंने आपको बताया कि अच्छी चीज़ है, ले लो। सो आप ये ले सकते हो एंड अपोलो भी ले सकते हो। अपोलो इससे ज़्यादा अच्छा है, बट जो मैंने डिसएडवांटेज बताई अपोलो की कि बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगा, I mean से ज़्यादा चलेगा नहीं। सो वो इसलिए because वो आपके ऊपर है। आप अगर बर्नआउट वगैरह या ड्रिफ्टिंग करते हो तो अपोलो बहुत जल्दी ख़त्म होने वाला है। वो तो मतलब मेरे से लिख के ले लो, अपोलो बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगा। ड्रिफ्टिंग एंड बर्नआउट वगैरह के आप शौकीन हो, थोड़े स्टंटिंग वगैरह करते हो तो अपोलो जल्दी चला जाएगा। एंड अगर आप राइड वगैरह करते हो एंड लीनिंग ही करते हो जस्ट, तो अपोलो आप डलवा सकते हो। एंड सेकेंड थिंग, अगर आपके पास सी एट है तो अगर आपके पास सी एट है तो आप मतलब जैसे मर्जी चलाओ, मिक्सचर है ये सॉफ्ट एंड हार्ड का, तो बहुत चलेगा टायर। सो इसकी भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मैंने इसको यूज़ करा है अभी 250 किलोमीटर, 250 किलोमीटर होने वाले हैं। सो मुझे तो ऐसा कुछ नहीं लगा कि टायर कहीं से स्क्रैच आया हो, टायर पे मतलब कहीं पे भी स्क्रैच नहीं है। अभी 250 किलोमीटर चलने के बाद भी इसके जो थोड़े थोड़े ये दिख रहे हैं ना, ये अभी भी हैं, तो समझ ही जाओ कि कितना अच्छा टायर है ये।
सो फोर्थ थिंग ज़्यादा कंपैरिजन मैं करूँगा नहीं because सभी को पता है कि मतलब दोनों जगह अप, अपनी जगह दोनों टायर अच्छे हैं। ये अपनी जगह अच्छा है वो अपनी जगह अच्छा है। बट मैं आपको ये बता सकता हूँ कि आप कैसे राइडर हो तो आपको कौन सा टायर बेटर रहेगा। अगर आप रफ एंड टफ यूज़ करते हो बाइक को आई मीन से burn out and drifting and stunting and leaning and सब कुछ के लिए ये टायर फिट है। एंड अगर आप जस्ट राइड एंड लीनिंग करते हो, अगर आपका मेन फोकस लीनिंग है not at stunting आप स्टंटिंग में नहीं हो बर्नआउट वगैरह आप नहीं करते हो, आप जस्ट लीनिंग करते हो बाइक लीन करते हो तो आप अपोलो ले सकते हो, बहुत चलेगा, बहुत तो क्या मतलब जितना चलेगा ट्वेल्व थाउज़ेंड तक आप चला सकते हो उसको। मैं हर किसी में हूँ मतलब लीनिंग भी करता हूँ मैं एंड मेन फोकस तो मेरा लीनिंग है नी डाउन वगैरह जो भी करते हैं। एंड uh, और ये जो है, ये लीनिंग भी अच्छी दे देता है एंड हार्ड कंपाउंड भी है, थोड़ा मिक्सचर है, थोड़ा हार्ड एंड सॉफ्ट का तो लीनिंग भी अच्छी देगा एंड थोड़ा स्टंटिंग वगैरह में भी हो जाएगा। स्टंटिंग में मैं थोड़ी बहुत ही करता हूँ ज़्यादा तो मैं अपनी तारीफ़ अपने मुँह से करूँगा नहीं बट कर लेता हूँ थोड़ी बहुत ही सो <laughs> ये थोड़ा फ़नी साइड था मेरा। बट जो मेन बात है टायर दोनों अच्छे हैं बट सिंपल सी बात यह है कि ये वाला टायर ज़्यादा चलता है अपोलो से हार्ड कंपाउंड है थोड़ा एंड लीनिंग वगैरह सारी अच्छी हुई है, दिक्कत वाली कोई बात नहीं है सी एट भी अच्छा टायर है एंड अपोलो की बात करते हैं तो अपोलो भी बहुत अच्छा टायर है। सो, आप दोनों कंफ्यूज आप सभी कंफ्यूज मत हो जाना दोनों टायर्स में कि कौन सा लें कौन सा ना लें। अगर आप लीनिंग में ज़्यादा हो तो अपोलो ले लो एंड आप स्टंटिंग वगैरह में ज़्यादा हो तो आप सी एट पे जा सकते हो। सी एट भी सेम टायर है एम से ज़्यादा इन दोनों में डिफरेंस नहीं है। मतलब एक्चुअली दोनों सेम है माना जाए तो। बस फ़र्क बस इतना है ये थोड़ा हार्ड कंपाउंड है ज़्यादा चलेगा एंड अपोलो जो है वो जल्दी ख़त्म हो जाएगा। एंड वाइड लुक जो है मैंने आपको बताया वाइड लुक ये ज़्यादा प्रोवाइड करेगा अपोलो वाइड लुक कम प्रोवाइड करेगा। अपोलो की जो रेन ग्रिप है वो बहुत अच्छी है। इसकी रेन ग्रिप में अभी मैंने चेक नहीं करी है। बाकी वीडियोस देखते रहा करो, आपको बाकी वीडियोस में पता चलता रहेगा। बाकी यहाँ पे अभी तक तो बारिश तो हुई नहीं है, मौसम को है नहीं नहीं तो मैं राइड पे निकल जाऊँ बारिश वाले दिन ही आपको दिखाने के लिए। Because नया टायर है, ग्रिप तो इसकी होगी होगी। जिस हिसाब से इसके ये है ना, ये जो इसके पैटर्न है, उस हिसाब से मुझे लग रहा है इसकी रेन ग्रिप काफ़ी फार्ड होने वाली है। एंड वीडियो को यहीं पर रैपअप कर रहा हूँ। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और अगर पहले से सब्सक्राइब किया हुआ है तो thank you so much and video को लाइक कर दो एंड मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए स्टे सेफ, वेयर हेलमेट, अपना ध्यान रखो, अपनी फैमिली का ध्यान रखो एंड अपनी बाइक का ऑल्सो ध्यान रखो, अपनी बाइक का भी ध्यान रखो। एंड uh, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and keep supporting. ऐसे सपोर्ट करते रहो, अच्छी सपोर्ट, मतलब बहुत दिल खुश हो जाता है यार। वीडियो पोस्ट करते ही इतने अच्छे अच्छे कमेंट आते हैं, मतलब दिल खुश हो जाता है। सो, ऐसे ही ब्यूटीफुल सी सनसेट के साथ वीडियो को रैप अप कर रहा हूँ। गुड बाय। सी यू बोलने का मन नहीं करता आप सभी लोगों को, इतना अच्छा प्यार मिलता है मुझे। सो, फिर भी सी यू बोलना पड़ेगा <laughs> बिकॉज़ वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी। सो गुड बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय। हाथ हो गए पूरे काले।